नमस्ते रादे रादे, हेलो फ्रीवन, वेल्कम टू आवर चैनल बाइवर्स दे यूनिवर्स ओफ बाइयलजी तो जैसा कि आप सबको पता है कि आपको आपके ब्यूस से फ़क्त सेमेस्टर का जूलजी का फिपर सेकेंड जो कि आपका डाइवर्सिटी ओफ का ओड़िट है पढ़ा रही हूँ उसमें हमने आपका क्या कर लिया था? हमने आपका यूरो कॉड़िट कर लिया था तो चलिए देखते हैं कि हर्ड मानिया में किस तरीके के कॉश्चन कुछे गयते हम कॉश्चन देखेंगे और अगर आपको डेली अपडेट्स चाहिए आपके लेक्शर्स की तो आपको मेरे टेली ग्राम चैनल जोइन किजिए जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और आपको कोई और इन्फार्मिशन चाहिए तो हमारा इंस्टाग्राम चैनल जोइन करजिए उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो चलिए स्टार्ट करते हैं. मैं बात करूँ, इससे कॉषिटन पूछे जाने की, तो पहला ही कॉषिटन पूछा गया था, कि मार्फोलोजी ऑफ हर्डमानिया ठीक है? और यह फाइफ नंबर्स का कॉषिटन था, ठीक है, कितने नंबर्स का? five numbers का question था हर्ड मानिया का morphology भी मैं आपको पढ़ाऊंगी उसमें सब कुछ आपको पढ़ना है कि हर्ड मानिया की morphology किस तरीके से होती है क्या क्या चीज़ इसमें होती है second इसमें पढ़ना था इसकी physiology आपको पता है कि physiology में हम digestive system, excreatory system nervous system सब कुछ पढ़ते हैं तो हमें क्या पढ़ना था इसमें इसका elementary canal पढ़ना था और उसका feeding mechanism हर्ड मानिया का किस तरीके का होता है यह हमें पढ़ना था तो basically हमें इसका क्या पढ़ना था digestive system digestive system से question कुछ आ गया है जो आपको यह सारी चीज़े वी डिटेल में आपके lectures में कराऊंगे तो चलिए हम लोग lecture स्टार्ट करते हैं तो अगर हर्ड मानिया की मैं बात करूं तो हर्ड मानिया का सबसे पहले हम देखेंगे कि general classification क्या होता है आप सब को पता है कि phylum और सौरी phylum core data से सब phylum euro core data से और class S.E.D.E.C. से ये बिलॉंग करता है जनरल classification में भी ये सारी बाते में आपको बताई थी order की बात करें तो order इसका क्या हो जाता आपका इस्टोलीडो ब्रैंकिया इस्टोलीडो ब्रैंकिया इसका order हो गया और type में तो आपका हर्डमानिया हर्डमानिया को सी स्क्वाइट भी कहते हैं ये सी स्क्वाइट कुछ इस तरीके का देखने वाला animal होता है जिसकी बाड़ी के अगर morphology की जनरल morphology की आप बात करेंगे जो सिर्फ देख के आप बता सकते हैं इसकी बाड़ी दो पार्ट में डिवाइड होती है यह वाला पूरा पार्ट यहां तक मैं भी कुछ पार्ट पाईदातें जैसे body proper कि अगर मैं बात करूं तो यह आपको ऊपर do siphon दिख रहेंगे, इनको siphons कहते हैं या अपरचर's कहते हैं जो कि है इस वाले को dorsal side वाले को अर्ट्रियल अपरचर और इस side वाले को ventral side वाले को यह हैं आगे का एरिया जो ठीक है, इसको कहते हैं anterior region और यहीं पीछे की area को posterior region ठीक, आप इतना समझ लिए जैसे आपका face, आपका anterior part है और आपका जो leg है ठीक है नीचे, वो है आपका posterior part, पीछे है मतलब जिसको आप touch करेंगे तो time लगेगा सबसे पहले आपका head ठीक और अगर वहीं आपके आइंड की बात करें तो यह आपका होगए मिला पार्ट आपको होगए पुस्टी shows available करें जो मैं आपको इंटिर समझाने की बात करें दौर्सल मतलब होता है पीछे वाला पार्ट ठीक है तो इसकापीछे का पार्ट अरिस साइड में वेंट्रल बताए गया है कि इसके आगे का पार्ट वेंटरल तो डॉर्सल वेंटरल आपको समझ में आ गया होगा तो इसके क्या होते हैं अपर्चर्स होते हैं ब्रैंकियल और एट्रियल अपर्चर ठीक है दो अपर्चर होते हैं इसको एट्रियल साइफन या ब्रैंकियल साइफन भी कह लेंगल ने का इन करेंट और एक्स 경우에는 आने वाला कैनल एक्स का मतलब भाहर जाने वाला कैनार अब यueprint के यह मतलब पर запẩ 17 इब ऐहां से यह वाला पार्ट जो अटेछ उजए इसटर == यह वाला चीज ट्रश दॉट्श बाट्रीज शे faço एक का और घुसको कि टेस्ट कहते हैं, टेस्ट या ट्यूनिक कहते हैं, ठीक है, टेस्ट या ट्यूनिक कहते हैं, इस कवरिंग को, तो इनकी बॉड़ी पर जो कवरिंग पाई जाती है, उसे टेस्ट या ट्यूनिक कहते हैं, इनके ये जो बॉड़ी होती है, एकदम लूज इसी होती है, तो ये सैंड पर जाते तो इसमें सेंड लग गए हैं कुछ foreign particles लग गए हैं तो वही इसमें foreign particles को दिखाएंगे नॉर्मल यह ऐसे होता है यह सब जो इसमें यह सारी चीज़ें आ गई है इस इस जोन अज foreign particle ठीक है तो general इनका body structure आपको समझ में आ गया होगा basically दो पार्ट में body proper और body foot में divided होता है proper body proper में क्या होते दो अपर्चर्स ओपर की तरफ पा जाते हैं वो दोनों siphon से attach होते हैं इनकी पूरी body के जो covering होती है उसको क्या कहते है टेस्ट या ट्यूनिक कहते हैं यहां पर जो लिखा है वो टेस्ट लिखा है position of the body inside the test ठीक है तो hopefully यह सारी चीज़ें आपको समझ में आ गहेंगी अब एक ही करके हम देखते थोड़ा सा इनका general character देख लें कि habitat habitat क्या है उसके बाद यह सारी चीज़ें किस में आ जाएंगी morphology में आ जाएंगी कि color क्या है सेप साइज क्या है ठीक है morphology में आ जाएंगी तो hopefully यह चीज़ आपको समझ में आएगी अगर मैं बात करूं इनके habitat habitat की तो यह क्या होता है exclusive the marine मतलब केवाल क्या होंगे समुद्र में भी से इस रूप से समुद्र में ही पाया जाते हैं common acidians इनको कहा जाता है cdac class से बिलांग करते हैं तो इसलिए इनको acidian कहा जाता है shallow water में मतलब छिछले पानी में समुद्र के तटों पे पा जाते हैं और indian इंडियन इंडियस्टी कोस्ट में भी यह पाया जते actos में जबाब जाएंगे ख़inka साइड में तो वहां पर इनको वहां पर इनको क्या कहा जाता पता है उंदा पशजि Action को एक नाम मुझे यादा आगया इनका आरिल कोट पाल में आपको यह ऐसे ऐसे पानी इधर जाएगा और ऐसे ऐसे फवारे की तरह निकलता है यह पानी इसी वेज़ेसे इनको C-squared भी कहा जाता है तो इनके दो नाम आपको पता चलगे C-squared या potato square भी कहते हैं या उंडा पासी भी इनको कहते है ठीक है अब इनकी morphology की बात करें तो shape और size और coloration की बात करें तो body literally compressed होती है मतलब lateral side से compressed होगी और lateral मतलब इस वाले side से क्या होंगी compressed होती है ठीक है lateral mentally सब में meaning आपको बता देती हूं look like bag और potato इसी वेज़ेसे इनको potato squats भी कहते है average adult की अगर मैं बात करूते हैं इनका 9.5 cm long होते है 7 cm broad होते हैं और 4 cm थेक होते हैं इनकी पूरी body test से cover होती है यह पूरी body जो है एक covering से cover होती है जिसको के किया कहते है टेस्ट या ट्यूनिक कहते है body दो part में divided होती है body proper and food जो कि मैंने आपको दिखाया कि body proper और food में क्या होती है body proper and food में divided होती है अगर मैं body proper की बात करूं तो body proper का हिस्सा पूरा मैंने आपको दिखाया थोड़ा सा मिसकर detailing पढ़ लेते हैं कि body proper की अगर मैं बात करूँ तो broader और longer होता है जैसा कि आपको दिखराऊगा broader और longer होता है दो sort cylindrical projection इन में पाए जाते हैं branchial and atrial siphon या funnel कहते हैं दोनों same level पे situated होंगे ठीक है दोनों same level पे situated होते हैं जो branchial या oral siphon होता है याने कि branchial siphon या oral siphon ये smaller होता है और ये terminal opening होता है branchial aperture में या mouth कहते हैं इसको या incurrent कहना होता है अब ये जो branchial siphon है ये थोड़ा सा छोटा होता है ये aperture या इस तरीके का aperture जो इसमें आपको दिख रहा है इसको mouth कहेंगे ये small होता है इसको incurrent opening भी कहते हैं मतलब पानी इसी के तरू जाता है और atrial या cloacal siphon जो होता है ये large होता है ठीक है कैसा होगा large होगा ठीक है और इसको ex current opening या atrial aperture कहते हैं ठीक है क्या कहेंगे ex current opening या atrial aperture ये जो आपको दिख रहा है ये थोड़ा इसकी comparison में थोड़ा large होगा इसको atrial aperture या opening कहते हैं ये पूरे जो होते हैं lobe से guarded होते हैं lips जिनको कहा जाता है वो elastic होते हैं ये जो guarded होते हैं ये lips से guarded होते हैं ठीक है तो body proper आपको समझ में आगे होगा food की बात करें तो ये भी entirely test ear tunic से मिलकर बना होता है dirty color का होता है देखके ये आपको पता चल रहा होगा ये dirty color का होता है क्योंकि रफ होता है क्योंकि इसमें sand particles cell के pieces ये सारी चीज़े पाई जाती है ठीक है इनका shape size variable होता है देखने को definite shape नहीं है variable है food balancer की तरह act करते हैं क्योंकि ये जहां पे भी attach रहते हैं ये food से ही attach रहते हैं तो ये body को किसी substratum से किसी चीज़ से attach करके रखता है और balance करके रखता है ये food ही help करते हैं जैसे हमारे pair हमें straight रखने में help करते हैं उसी तरीकी से इनके भी ठीक है अब बात करें तो इनका test or tunic क्या होता है test or tunics में भी कुछ कुछ चीज़े हैं आप से test tunic पे sort note पूछ सकता तो आपको पता होना चाहिए ये protective इस तरीके से कुछ structure इसका होता है ठी एक इसमें ये इस तरीके का structure होता है vascular ampula पाई जा रही है test vessels पाई जाते है matrix पाई जाती है उनमें micro sclerus और mega sclerus type की specule पाई जाते हैं दो type के specules पाई जाते हैं एक होता है micro sclerus type और दूसरा होता है mega sclerus type ठीक है इनका structure कुछ इस तरीके का होता है, थोड़ा सा detailing देखते हैं, तो test or tunic की बात करें, तो यह protective jacket या covering की तरह body pain के काम करता है, यह accessory respiratory organ की तरह काम करता है, receptor organ की तरह भी काम करता है, मतलब respiration का कैसे हो रहे, general body surface से हो रहे, जैसे हम लोगों में hemoglobin blood की जरुवत पढ़ती है, तो इ transmission का transport मतलब respiration, वो general body surface से होगा, तो test or tunic इसलिए भी जरूरी होता है, receptor की तरह वर्क करते है, कोई चीज आके attach होई, तो इसको receptor करते है, heat है, cold है, ठीक है, अगर इसके thickness की बात करें, तो 4-8 mm तक थिक होता है, leathery type का होता है, और leathery और translucent होता है, ठीक है, leathery होगा, और कैसा हो होगा, translucent, translucent का मतलब था पारभासी, that means कि हलका हलका दिखाई देगा, एक दूसरे के तरफ से, almost transparent होता है, यंग स्टेज में, जब ये एकदम young all stages का होगा, तो एकदम transparent होगा, जैसे जैसे ही develop होता है, तो ये opaque हो जाता है, मतलब थिक हो जाता हो, translucent बन जाता है, मतलब आभासी हलका हलका दिखाई देगा, ठीक है, और test जो है, इसको cut करेंगे, तो soft cartilage से मिलकर बना होता है, जो कि कई सारी चीजों से मिलकर बना होता है, ये clear gelatinate matrix से मिलकर बना होता है, जो कि cell में embedded होते है, matrix ये पायजा रहा है, ठीक है, इसी में cell में ये embedded होते है, various type के corp skulls पायजाए ये इस तरीके से 5 बरस आथ देख रहे हैं इंटरकलेटिंग 5 बरस पाई जाते हैं ब्रांचिंग 11 वेसल्स आप देख ही रहाएं ब्लड वेसल्स टेस्ट वेसल्स इस तरीके से ब्लड वेसल्स इन Mem bridgessteme解 जाते हैं और कलकेरियेस. Ispecu. Für. अब ये कलके Canceris spycule के होते हैं, कहा जाता है क्या कहा जाता मैंट tengan टेस्ट तो इनकी आउटर कवरींगे लेकिन उसके अंदर जो बॉडी फाल पाया जाता है उसको mental कहा जाता है यह ठीक और muscular होता है enterodorsal region होता है body का it is thin, non-muscular non-muscular होता है transparent in the posterior ventral region जो पीछे का और ventral side में ठीक है, माल लिजे posterior मतलब यहाँ नीचे वाला side ऐसे कोई चीज है तो यहाँ नीचे वाला side और यह ventral वाला side यह क्या होता है इनका muscular, non-muscular होता है वहाँ पे muscular नहीं होता है यह epidermis, mesenkyme और inner epidermis में divided होता है ठीक है, तो इस तरीके से इनकी पूरी morphology, यहाँ तक इनकी क्या हो गई, पूरी morphology हो गई अब हम इनकी physiology और development पढ़ेंगे, ठीक है तो अगर इनकी physiology के मैं बात करूँ, तो पहले ही physiology में हमने digestive system पढ़ना है digestive system से आपको question पूछा गयता हो सकता है, हार्ड मानिय का circulatory system भी बहुत important होता है तो next question आपको इनकी circulatory system से पूछ ले, ठीक है तो आपके यह सारे ही system importance है, और उस important भी most important जो होता हो, मैं आपको बता देती हूँ, तो मैंने बता है इनका digestive system, neural complex neural gland complex, इनका important होता है, इनमें retrogressive metamorphosis पाया जाता है, development के time में, तो वो important हो सकता है retrogressive metamorphosis से आपको short note पुछ लेगा, तो जितनी भी चीज़े important है, मैं आपको पताते चलूँगी, अफिजियोल्जिया फर्डमानिया की बात करें तो इनका digestive system होता है, ठीक है digestive system, अब digestive system कुछ इस तरीके का इनका देखता है, ठीक है अब digestive system की अगर मैं बात करूँ तो digestive system, elementary canal और digestive gland से मिलकर बना है किससे, elementary canal and digestive gland, ठीक है अब elementary canal में पूरा आपका mouth से लेके, iso, phagos, stomach, intestine, सब कुछ उसमें आएगा, ठीक है, तो कुछ इस तरीके का इनका क्या दिखता है elementary canal, elementary canal seen from the left side removal of the mental, mental को remove करके ये left side से आपको दिखाया गया, ठीक है ये किस तरी से इनका branchial syphon या branchial aperture है, यहां इसे क्या होता है, इनका mouth start होता है, यहां यही से इनका क्या होता है, mouth start होता है, फिर इनका देखिए इस तरीके से pharynx, pharynx इनका काफी, इस तरीके से pharynx आपको देखने को मिल रहा होगा ये इनका pharynx होता है, pharynx के बीच बीच में ऐसे फैरिंग्स के बीच बीच में इस्टिकमेटा पाए जाते हैं इस तरीके से फैरिंग्स के बीच इनके बीच में क्या पाजा रहा है इनका गुनेड वाला एरिया भी पाजा रहा है लेकिन बेसिकली हमको किसे मतलब इनके digestive system से थोड़ सा digestive system को मैं यह diagram और क्या कर देती हूं इस तरीके से कर देती हूं तो अगर आप यह देखेंगे तो इस तरीके से इनका क्या है यहाँ पर branchial siphon branchial tentacles यह mouth है इनका mouth की opening किसमें और यह pharynx में यह है इस तरीके से यह वाला area इस तरीके से इसमें lining पाजा रही है और इस lining में भी इस तरह बीच बीच में क्या पाजा रहा है अब यह आप पढ़ेंगे, श्टिगमेट आप आजाएंगे, ठीक है, और फिर यह जाके open हो रहा है, कहाँ पे, इसोफेगस में, इस तरीके से इनका इसोफेगस, यह इसको ओईसोफेगस भी आप लिख सकते हैं, या इसोफेगस भी लिख सकते हैं, ठीक है, मैं तो इसे इसोफेगस ही प्रोनाउंस करती हूँ, ठीक है, तो इसोफेगस में जाके open हो रहा है, और इसकी opening फिर आके आपके stomach में हो रही है, same as it is pattern follow होता है हमारे भी digestive system का, और यहाँ पे accessory gland पा जा रहे हैं, जो कि आपका है liver, ठीक है, intestine में, intestine, rectum, rectum से anus में और यहाँ से बाहर निकल दाएगा, ठीक है, तो इस तरीके से इनकी क्या होती है, system होता है, pharynx इनका काफी बड़ा होता है, उसमें कई सारे zone पा जाते हैं जब आप pharynx को में पढ़ाऊंगी, तो यहाँ पे आपको दिखाऊंगी, कि pharynx यह पूरा आपका काफी बड़ा इस तरीके से होता है, तो पहले start करते है, elementary कैना से, तो digestive tract, herdvania का जो होता है, कैसा coiled और complete होता है, देख रहे हैं, इस तरीके से coiling पाए जा रही है, और complete होता है, कुछ पार्ट है, इसके सबसे पहले है, mouth से opening, इसकी कहा होती है, brankle siphon marking the anterior end of the body, it is guarded by four lobes derived from test, आपने देखा इस तरीके से 4 lobes से derived था, जो कि किस से बने होते हैं, test से derived होते हैं, ठीक है, test मैंने बताया है, इसकी outer covering होती है, यह फिर open होता है किसमें, बक्कल cavity में, कहां बक्कल cavity में, ठीक, बक्कल cavity क्या होती है, mouth leads into conlaterally compressed cavity called brankle siphon, इसी को बक्कल cavity या istomadium कहते हैं, ठीक है, यह जो आपको brankle siphon है न, जैसे हमारा, यह brankle siphon है, इस तरीके से, इसी को क्या कह रहे है, बक्कल cavity या istomadium कह रहे हैं, istomadium, जिसको कि अगर मैं भी यहीं एक छोट क्या पढ़ाया था, जब मैंने आपको पढ़ाया था, बैलेनो ग्लॉसस, ठीक है, तो वहाँ पर मैंने बताया था, कि इसी stumadium को नूटो कॉर्ड माल लिया गया था, जो कि इसी वज़े से, हैमी कॉर्ड टू कॉर्ड इट नहीं होते हैं, ठीक, इस तरीके से यह open हो गया, तो वही बता जारे कि बैंक्यल साइफन क्या है, कि बक्कल कैविटी इस्टो मेडियम में open होता है, यहाँ पर strong बैंक्यल अपर स्फिंग्टर पाय जाते हैं, इस तरीके से खुल जाएंगे, बंद हो जाएंगे और इस तरीके से खुल जाएंगे, बंद होकर खुलने का काम करते हैं स्फिंटर ठीक है जो रेगुलेट करते हैं ओपनिंग आफ माउथ को ठीक है यही मैंने बताया है इनका इस सर्कलेट ऑफ हाइली ब्रांच टेलिकेट ब्रैंकियल यहां पे न एक क्या होता है सर्कल पाए जाता है किसका ब्रैंकियल टेंटिकल्स का इस तरीके से जो की नर्फ के जार रिचली सप्लाइड होते हैं ठीक है यहां पर फूड को अंदर नहीं आने देते हैं ठीक है यहां पर यहां पर फूड को अंदर नहीं आने देंगी it स्फिंक्टर यहां पर यह लगा हुआ है जब फूड आएगा तो यह ओपन होगा और यह उसी फूड को जाने देगा जो जुरूरी हागा यहां लार्जर पार्टिकल्स आ गए ब्रैंड के टेंटेकल्स इनके नीचे पाजा रहे ठीक है यह देख रहा है आप यह है स्फिंक् इस तरीके से ट्राइप हो जाएंगे और इस्मॉल पार्टिकल्स को यहां अंदर आने दिया जाएगा ठीक है यही बात यहां पर बोली जा रही है मैं डाइग्राम इसलिए एड़ करती हूं कि जब आप इसको देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में अगर मैं यहां बात करूं इस डाइग्राम की ठीक है तो यह रहा आपका क्या एक फैरिंग्स एनिमल कट उपें दा वेंट्रल साइड लॉंगिटुडनली सोधा इंटर्नल व्यू आफ फैरिंग्स ठीक है इस तरीके से दो पार्ट में यह डिवाइडेड है यह है आपका यह पर तो स्फिंग्टर हो गया इस तरीके से और उसके नीचे टेंटिकल्स आप देख रहे हैं यह स्फिंग्टर उसके नीचे इस तरीके से टेंटिकल्स पाए जा रहे हैं जो लार्जर फूड को नहीं जाने देते हैं अब उसके नीचे क्या आ रहा आपका फैरिंग्स आ र हरु है और बचे वाले पार्ट को किया कहरे हुआ है निर्क फेल पाये जाते यह पे यहां चाहिए पुरे part in के पाय जाते हैं, चलिए एक एक करके देखते हैं, सबसे पहले बात करेंगे pre-branchial zone की, तो pre-branchial zone होता क्यों है इसको आप समझेंगे, बड़ा देखके इसको मतलब आप डरिएगा, आप चाहिए तो स्क्रीन सॉट ले लीजिए और फिर समझेए ठीक है, मैं समझा देती हूँ तो यह क्या होते हैं, small anterior region होते हैं, मतलब anterior मतलब आगे वाले region में पा जाते हैं without folds, इन में folds नहीं होते, cilia and stigmata और gill slit, यह separated होते branchial sac से दो circular thin parallel ciliated ridge के दारा जिसको की anterior और posterior perifaryngeal band कहते हैं, ठीक है तो इन में कोई fold cilia, stigmata gill slit, यह सब नहीं पा जाते हैं दो circular parallel ridge मतलब ridge का मतलब होता है, एक तरीके से गड़े के से, क्या होंगे, separated होंगे जिनको posterior perifaryngeal band कहा जाता है, और यह बंद करते हैं, एक narrow ciliated perifaryngeal group को, जो anterior वाला, मतलब, आगे वाला perifaryngeal band होता है, वो complete ring होता है, और mid dorsally in front of lies smaller dorsal tuberical made of two spiral coils, और यह dorsal tuberical के आगे पा जाता है, और जो posterior perifaryngeal band होता है, वो interrupted होता है, बीच के side से dorsal lamella और mid ventrally endostyle के दारा, तो यहां पर यह structure मैंने आपको दिखाया था, ठीक है कि यह वाला जो जून है, इसी की बात की जा रही है, तो यह वाला endostyle जो आपका पीछे वाला part है, posterior वाला endostyle के दारा, dorsal tuberical के दारा क्या होता है, interrupted होता है, लेकि जो आगे वाला, अब इसी में दो reason है, तो आगे वाले region में कोई folding, holding नहीं पाए जाती है और यह आपके पीछे वाले में क्या होते है, यह endostyle region से और किसे आपके dorsal tuberical से interrupted होता है, यही बात यहाँ पे बोली गई है, ठीक है branchial sac के अगर मैं बात करूँ तो यह larger posterior region है pharynx का, इसको branchial basket भी कहते हैं, इसकी wall जो होती है, इसकी wall पे क्या पाए जाते है, gilslet और stigmata पाए जाते है, gilslet इनकी wall पे क्या पाए जाते है, gilslet और stigmata पाए जाते है, ठीक है इनकी जो wall होगी, इन पे gilslet और stigmata यहाँ पे मैंने आपको दिखाया था gilslet और stigmata इनके wall पे पाय जाते हैं जो बीच बीच मेंने आपको दिखाया था ठीक है और यह गिनसलिट और स्टिगमेटा क्या काम करते हैं दा एपिथिलियल लाइंग ओफ टीगमेटा बीर्स लॉंग सीलिया जिनको के लिटरल सीलिया केते हैं अभी इस्टिगमेटा है उस पे लार्ज लार्ज क्या पाजा रहे हैं सीलिया पाजा रहे ठीक है अभी सीलिया क्या काम करते हैं फैरंजेल ऑल्च डिवाडेड़ इंटु स्टिगमेटिक रेक्टेंगुलर एरिया भाई लॉंगिट्यूडनल र्ट्रांसवर्स बार अभी इ होता है जो डाइजिशन में हर्फ करते हैं जैसे अगर मैं बात करों अगर बात क testify र 밥 उली कि व्यक्षान होता है ब्लड वेंटenne के लिट इसमें और इसमें और 9-6 फोल्ड इसमें वोता है तीन किक्रीज इनका काम क्या होता है ये फ्लोर में साट ग्रूफ और कंड़क्टिंग फूड एक नली बनाते हैं जिसे फूड को कंड़क्ट करें एंडोस्टाइल पर आपसे सॉट नॉल्ट पूछ सकता है स्वेलो मिडवेंटरल ग्रूव होता है मैंने इंडोस्टाइल आपको दिखाया यहाँ पे आपको एंडोस्टाइल मैंने दिखाया, फ्लोर ओफ ब्लैंकिल सेक पे पाय जाता है, और यह जो एंडोस्टाइल है यह हॉमोलागस होता है, मतलब similarity सो करता है, हॉमोलागस होता है, हाइपो फैरेंजेल ग्रूब सी फैलो कॉड़ेट का, और thyroid gland vertebrates का, हम लोगों जो thyroid gland है, उसकी तरह यह, उसकी तरह दिखता है, हॉमोलागस होता है, उसका ऐसा मालगता है कि यही से origin है, सेम origin है, इन सब की और जो हाइपो फैरेंजेल ग्रूब होता है, से फैलो कॉड़ेट का उन्ड़ का, ठीक है, अब यही बात हो गई आपकी किसकी, फैरिंक्स की, फैरिंक्स के बाद आजाता है आपका इसोफैगस, फैरिंक्स में prebrancle, जूल, ब्रैंक्स सैक पढ़ा आपने, उसके बाद से उसमें ट्रैबीकुली, डॉर्सल, लैमिना और इंडस्टा ही पढ़ा, तीन पार्ट, अब आजाता है इसोफैगस, यह सौर्ट और कर्व होता है, इसोफैगस आपको मैंने दिखा है, इस तरीके सौर्ट कर्व होता है, ठीक वॉल होती है, इसकी चार लॉंगिट्यूडनल ग्रूप आ जाते हैं, जो ब्रैंकिल सैक से इस टमक को कनेक्ट करते हैं, फिर यह जाके ओपन हो जाएगा इस टमक में, और इस टमक में क्या होते हैं, स्फिंटर लगे होते हैं, दोनों इंड पे स्फिंटर लगेंगे जो उनकी ओपनिंग और क्लोजिंग में हेल्प करते हैं, फिर यह जाके खुलता इंटेस्टाइन में, इंटेस्टाइन इस तरीके से आपने देखा, यू सेब्ड का होता है, ठीक है, प्रॉक्जीमल वेंटरल और डिसंडिंग लूप, डिश्टल रॉर्सल एसंडिंग लूप, यूनाइट एंटिरियली, अब इसमें जो भी इसका प इस तरीके से एहीं पे इंग्लोज होता है, ठीक है, इस तरीके के ये स्ट्रक्चर होते हैं, उसके बाद आजाता है आपका यहाँ नीचे रेक्टम, में अन्टेस्टाइन रेक्टम में खुलेगा और इंटरनली, सीलिया की सी तरी के से लाइनिंग पाई जाती है, यह लोग जाके नीचे खुलेगा और एनस में और एनस गाड़े उता फोर लिप से जैसा कि मैंने आपको बताया था आपका तो आपका एट्रियल साइफन है उसी में जाके ये open हो गा तो एक लोगा जोह जाकर जाके अट्रियल अपर्चर में खुल जाएगा इस तरीके से था आपको पढ़ाने की कोसिस की है, आपको समझ में आ गया होगा कि एलिमेंटरी कैनल, माउथ, बकल, कैपटी, फैरिंग, इसोफाइगस, उसके बाद इंटेस्टाइन, इस टमक, इस टमक के बाद फिर जाके ये खुल जाता है आपके, रेक्टम में रेक्टम से एनस, और एनस स फाइनली कुलवाका के थूफ एक्सकरेशन हो जाता है, इस तरीके से इनका फीडिंग होता है, फीडिंग के लिए स्विंतर लगे होता है, खुलता है, उसके नीचे टेंटिकल्स लगे होता है, जो की larger food को आने देते हैं, ठीक है, तो एक तरीके से कहाते हैं, selective feeder हो सकते हैं selective food को ही आने देते हैं ठीक नर्वस system की अगर बात करें तो इनका जो nervous system होता है adult का वो बहुत जादे simple होता और degenerate होता ठीक है ये pinkish color के elongated 4 mm long होते हैं solid nerve ganglia जिसको की so called brain भी कहा जाता cerebral ganglia भी कहा जाता है ये इनके mental में dorsal side में दोनों साइफन के बीच में embedded होता है mental में ये रहा mental dorsal side में ठीक है ये dorsal side दोनों साइफन के बीच में क्या होता है इस तरीके से embedded होता है जो most tunicates होते हैं ठीक है it present dorsal to neural gland but in herdman yet lies just below the neural gland बहुत सारे tunicates में क्या होते हैं neural gland के डॉरचल में, लेकिन हडमादिया में यह उसके नीचे पाए जाते हैं, है, ब्रेण जो है, बाईपोलर और म्ल्ठी पोलर नर्फ से, बाईपोलर मतलब इस तरीके से दो पोट पाए जाहें और multipolar nerve से बनी होते हैं ठीक है जो कि reflex को control करते हैं मतलब जो भी आपका क्या आता है जो आपका क्या आता है receive करता है उसको और respond करता है उसके basis पे from the brain three nerves emerge out anteriorly to inner weight and branchial siphon and two nerves posteriorly to atrial siphon brain से तीन नर्व निकलती है anteriorly branchial siphon को जाती है एक और दो जो वो तिया आत्रेल siphon गुजाती है तो कुछ इस तरीके के यह दिखते हैं ठीक है यह आपका branchial aperture है यह इनका nerve ganglia है और यहां से nerves इस तरीके से निकल रही है ठीक है इस तरीके से इनकी nerves निकल रही है यह anterior nerve fiber है यह posterior nerve fiber है ठीक है तो यहां पी यही चीज बताएगे है कि किस तरीके से यह work करते हैं हिंदी में भी वही पूरी बात यहां से हम मैंने explain की है ठीक है neural complex जो होता है इनका वो तीन structure से मिलकर बना होता है neural gland nerve नर्व गैंगलिया या brain dorsal tubercle जिनकों की collectively क्या कहा जाता है neural complex कहा जाता है तो यह तीन structure से मिलकर बना होता है ठीक है हड़ मारियां का neural complex जो होता है nerve fiber neural gland और neural ganglia dorsal tubercle से मिलकर बना होता है इस तरीके से इनका dorsal tubercle ठीक और इस से इस तरीके से यह मिलकर बने होते है तो इनका nervous system काफ़ simple होता है किसमें जो इनका adult होता है ठीक अगर मैं आगे move करूं तो फिर आजाता आपका circulatory system इनका circulatory system भी काफ़ी important है circulatory system इनका किस से मिलकर बना होता हर्ट और pericardium से मिलकर type and close type open type में क्या होता है कि यहां पर कोई arteries vessel system नहीं पाए जाती है blood का ऐसे flow होता है पूरी body में उसी में सारे organ इस तरीके से dip होंगे लेकिन हमारे में क्या होता है इस तरीके से arteries veins यह निकलती है जो जहां blood की जरूरत है उसको वहां पहुचाती है ठीक है अब इनके heart की में बात करूँ तो कुछ इस तरीके का इनका heart होता है यह आपका बीच में heart हो गया ठीक है यहां पर यहां पर बीच में heart हो गया ठीक है connective tissue flap से यह attach होते है यहां पर यह आपका pericardium हो गया यह यहां पर पेरिकार्डियम होगे अंदर ठीक है यह आपको पेरिकार्डियम दिख रहा है उसमें पेरिकार्डियल कैविटीज पाई जाते हैं वेंटरल आयोटा से हर्ट अटेच होता है ब्रैंकियल कार्डियक वेसल पाई जा रहे हैं सब इंडोस्ट्राइलर यहां पर वेसल पाई जा और यहां पर blood sinus is sign के बीच में इस तरीके से आपको दिख रहे होंगे तो इस तरीके से इनका blood पा जाता है और ये इनका circulatory system इनका काफ़े important है ठीक है तो हो सकता है तो next आपका इससे question पूछ ले तो heart की अगर मैं बात करूँ तो heart क्या होता है इनका non contractile होता है जैसे हमारा heart क्या होता है contractiles है इसमें rhythmic हमारी heart में क्या होती है rhythm होती है वो beat करता है contractile होता है लेकिन इनका heart contractile नहीं होता, elongated होता है मतलब इस तरीके का structure तो इसको elongated कहते हैं transparent होता है दीख सकता है आपको 7.0 cm long और 3 mm wider होता है right gonad के नीचे ये below में क्या करता है obliquely run करता है ये gonad है अगर तो उसके नीचे में हाँ पे ये इस तरीके से run करेगा ठीक है close होता है दोनों end पे मतलब अगर ये heart है आपको तो दोनों end पे इस तरीके से close होगा ठीक है filled with colorless pericardial fluid इनमें colorless pericardial fluid होते हैं जो की similar होते हैं जैसे blood हम लोग का होता है ये ठीक होता है और connective tissue से मिलकर बना होता है connective tissue से हमारा भी blood होता है लेकिन false connective tissue होता है क्योंकि हमारे blood में fiber नहीं पहा जाता है मैं एक conversion आपको बता रहें क्योंकि आगे आपको पढ़ना है अपनी फिजियाल्जी इंटरनली लाइंड वे स्कॉमस सी पिथीलियम इस्कॉमस सी पिथीलियम टिशू आपने पढ़ा होगा स्कॉमस टाइप कर यहां पर पिथीलियम पाया जाता है हाओ जो हता है इन क्लोज होता है नंदर यह हाथ है इसकी जोट कर परिकाडियम पर यह प्लांद से सब्सक्राइब हảiए इसका एटाश्मेंट फॉता है परिकार्ध थी डेसा से बनता जो फ्लैप बनता है परिकार्डियम के इंवोर्ण से लाइद अउर यहाल थ one तो इसका फंक्सन आपको समझ में आ गया होगा अगर मैं बात करो जोसे नियुकंतल जीनियुकंतलोmek जाते हैं बाइसके टॉर्सल ओर्टा की बात करें gust out vessel होती है मोटा होता है strict होता है mid dorsally ये क्या होता डॉर्सल वाल या brincular sac के dorsal ओर्से निकलती है ठीके brincular sac आपको पता होगा मैंने बताया है अब यागे brancular lateral vessel की बात करें तो ये posterior part से निकलता है dorsal avota के और दो आगे जाके इस तरीके से dorsal avota से निकलेगा आगे जाके दो में divided हो जाता है ठीक है cardiovascular vessel it arise from dorsal end of the heart and supplies blood to the sense organ और स्वारी यह क्या होता है dorsal end of heart से निकलता और कई organ को यह क्या करता है इस तरीके से heart blood supply करता है तो यह इनका पार्ट हो गया अगर इनके blood की बात करें तो यह slightly redis color के होते transparent होते hypertonic होते है sea water pigment इनमें पाए जाते हैं ठीक है और क्या बते हैं यह respiration में take नहीं लेते हैं part in respiration ठीक है does not take part in respiration तो यह respiration में पार्ट नहीं लेते हैं तो मैंने आपको बताया था कि उपर इनके टेस्ट होता है इसी लिए बताया था तो कुछ इस तरीके का इनका क्या होता है heart वाला area दिखता है यह रहा ventral aorta यहां पर ठीक है यह test vessel हो गया ventral test हो गया ठीक है इस तरीके से इनका heart region पाया जाता है pharynx इस तरीके से यहां पर यह पाया जाते है ठीक है अगर course of circulation के बात करें अगर heart में blood है ठीक है वह blood का circulation कैसे था इनका course of circulation circulatory system के आगे पास पूछ लेता है तो आप सब को पता है कि इन में क्या होता है नो वाल्व इन हार्ट वाल्व तो कोई इन में होती नहीं हार्ट में तो flow of blood is maintained by peristaltic wave ठीक है peristalsis movement होता है जैसे हमारे food को जाने के लिए peristalsis movement होता है इस तरीके पर क्या होता है इन में इनके heart में होता है इसलिए इनका circulatory system important है कई सारी different kind of चीजे होती है और जब blood को क्या होता अपना direction change करना होता तब reverse peristalsis होता है regular interval के बाद जब भी blood को direction change करना होगा reverse peristalsis होगा ठीक है इन में जो है arteries और veins जो होती है अपना role change कर लेती है जब blood का flow इनको क्या होता है reverse करना हता मतलब एक direction में जा रही है तो यह artery दूसरी तरीके से काम करेगी जब दूसरे direction में जारी है तो वही artery दूसरे तरीके से काम करेगी अभे आप देखेंगे ठीक है यहाँ पे दो तरीके का क्या होता है, फ्लो उता है, ठीक, तो अगर जब heart का heart beat, ventrodorsally, मतलब ventral और dorsal region में क्या होता है, pump करता oxygenated blood को, तो ये cardio visceral vessel में जाता है, कहां जाता है, cardio visceral vessel में, जब ventrodorsally pumps oxygenated मतलब oxygen जिसमें जादे मातरा में होगा, वैसा blood, तो यह cardio visceral vessel में जाएगा which is distributed to the various part of body और यहां से यह various part of the body को चला जाएगा और जो deoxygenated blood है वो viscera से collect होगा branchial visceral vessel में यहीं पे यह देखे इस तरीके से इस तरीके का लगा हुआ है और यह कहां होगा passes through dorsal aorta dorsal aorta के थरूँ इसको यहां पे pass कर दिया जाएगा dorsal aorta के थरूँ पास करके finally reach into the transverse branchial vessel for oxygenation और फिर इसको क्या किया जाएगा transverse branchial vessel में डाल दिया जाएगा फिर से क्या करने के लिए इसके oxygenation के लिए वहीं पे जब reversal phase होगा तो deoxygenated blood को कहां पे collect किया जाएगा cardio visceral vessel में अभी तक क्या था कि यहां पे जब oxygenated था तो उसको कहां पे collect किया जाएगा था? अब यहां पर deoxygenated को फिर से cardio visceral vessel में क्या किया जा रहा है collect किया जा जा रहा है और विसरा के थिरूँ इसको ventral aorta में अभी तक क्या था? dorsal iorota में भेज़ा जा रहा था अब ventral iorota में चला जाता है और end is distributed into transverse bankial, pharyngeal, subtentricular and test vessel branchial, perifaryngeal region में subtentricular region में test vessel में इसको भेज़ दिया जाता है the blood now gets oxygenated अब जब blood oxygenated हो जाएगा तो उसको collect कर लिया जाएगा dorsal iorota में ठीक है उसको collect कर लिया जाएगा यहाँ पर dorsal iorota में ठीक है dorsal iorota में इसको collect कर लिया जाएगा और distribute कर दिया जाएगा branchial visceral vessel में और यहाँ पर क्या किया जाएगा branchial visceral vessel में यहाँ पर distribute कर दिया जाएगा ठीक है और deoxygenated blood जो है viscera से collect कर लिया जाएगा collect कर लिया जाएगा और इसको फिर से heart के पास भेज दिया जाएगा process होने के लिए तो इस तरीके से इनकी processing होती है अब आपसे cardiac cycle पूछेगा course of circulation तो आपको इतना लिखना पड़ेगा ने तो आपको number नहीं मिलेगा आपने देखा उपर दो दस number के थे reproductive system की बात करें तो हरमा फ्रोडाइट होते हैं मतलब मेल और फीमेल इखी बॉड़ी में पाए जाते हैं प्रोटो गाइनस होते हैं मतलब इन में फीमेल पहले mature होती है प्रोटो का मतलब firstly mature और गाइनस self-fertilization होता है खुद से ही fertilization होगा गोनेट की बात करें तो यहां पे दो लार्ज गोनेट पाए जाते हैं एस्टिकुलर रीजन की बात करें तो एक ही में पाई जा रहा है तो यह closely packed स्पर्मेटिक सीखा होते हैं जर्मीनल अपिथाईलीम के दौरा लाइंड होते हैं इनमे स्पर्मेटोगोन यह स्पर्मेटोसाइट और स्पर्मेटोजोगा पाई जाता है ठीक है इस तरीके से पाई जा रहे हैं इसी वज़ए से हर्माफ्रोडाइट होते हैं अब इनके डेवलपमेंट की में बात करूँ तो डेवलपमेंट हर्डमानिया का एक यूनीक है इस वज़ए से यहां से question कुछ है जाने की जादे chances हैं कि इनमें Retrogressive Metamorphosis होता है एक होता है Metamorphosis ठीक है Metamorphosis में आपको कई बार बता चुकी हूँ कि जो आपका मालीजिये क्या है जैसे आपका लार्वा है किसका मेड़का जिसको कि टैड़ पोल लार्वा अब यह किसमें कनवर्ट हो आपके Frog में इस तरीके से Frog में यह Convert हो ठीक है तो Frog में Advanced Character पाय जाते हैं इसका Notocard, Nerv Guard में पाय जाता है तो इसको Metamorphosis कह रहे हैं लेकिन यहां पे कि होगा लार्वा पाय जाएगा उसको भी टैड़ पोल, लार्वा, एसीडियन, लार्वा कहते हैं लेकिन वो क्या होगा यह Advanced होगा इसमें Nerv Guard, Notocard सब कुछ पाय जाएगा लेकिन जब यह Change हो रहा तो इस तरीके से Bag Like C Squirt मैंने आपको दिखाया और उसमें आपको कुछ नहीं उसमें आप आपने कहीं पर पढ़ा कि उसमें Notocard, Nerv Guard, Guardit के Character कोई पाय जा रहे थे, नहीं इसी वज़े से इनको Euro Guardit कहा जाता ह क्योंकि इनके Tail के, जो Tail होता है, Larva का Tail जो होता है, उसमें इनका Notocard इस तरीके से पाय जाता है, Adult में आपने कहीं Notocard पढ़ा नहीं, और इस तरीके के Metamorphosis को Retrogressive Metamorphosis कहते हैं, ठीक है? तो Retrogressive Metamorphosis आपको समझ में आ गया होगा, Development of Herd Mania की बात करें, तो Retrogressive Metamorphosis में होता है जिसमें Highly Developed Tadpole Larva Most Degenerate and Sedentary Adult में, मतलब Most Degenerate, परतिगामी काया प्लेट में अत्यधिक विक्सित Tadpole Larva सबसे गतहीन और मतलब Less Developed किसमें Adult में Convert होता है, इसको क्या कहते हैं? Retrogressive Metamorphosis, अब थोड़ा सामलूक Development देख लेते हैं, तो Fertilization इनका कैसा होता है? External होता है, मतलब Water में होगा, दोनों अपना प्रोटोगाइनस है, तो मतलब क्या होगा? पहले इसका Female अपना Ova Release कर देगी, बाद में Sperm, पानी में इस तरीके से दोनों आएंगी, Sperm and Ova, और दोनों क्या करेंगे? अपना Fertilization का Process करते हैं, ठीक है? इनका क्या होता है? जाइगोट बन गया, जाइगोट के बाद इनमें क्या होता है? ख्लीवेज या सेगमेंटेशन होता है, ठीक है? हाफ आवर आधे गंटे बाद Fertilization के, इनमें क्लीवेज होगा और वो होले ब्लास्टिक मतलब कम्पलीट होलो, ब्लास्टिक मतलब पूरा ये एग है ना, Fert decided होता है कि कौन सा एरिया क्या बनेगा, इसी को कहते हैं, ठीक है? क्लीवेज श्टार्ट होगा, एर्रेगुलर टाइप का होगा, अब टू सेल स्टेज बनेगा, ठीक है? आप सब को पता है, कितनी बार मैं बता चुकी है, इस तरीके से जाइगोट बनेगा, फिर इस तरीक गैस्टूला, गैस्टूला के बाद ये नौर्म ک्लेशट, इसी तरीके का प्रोसेश इसमें पूरा चलता है, तो यहीं यहां पे बताया गया है कि पहले क्या होगा, क्लीवेज होगा, इर्रेगुलर वाले रिजर्ट होगा, सालिड बौल लाइक, ट्यक्स सेल, 3 सेल के या इंबोली इस तरीके के क्या होते हैं यहां पर जो चेंज होगा उसमें वह इम बращ यह पका होगा इसके हीज़ोड़ार भिल्श गभार और डबलब करेगा rudiment tail में ठीक है औरकेंट्रान प्रोड्यूस करेगा प्रिजेंट्टी मेजोडर्म की वह मेजोडर्म बनाएगा लार्वा हैच करेगा फ्री स्विमिंग बन जाएगा ठीक है और इनमें जो लार्वा पा जाता है कि उसको कहाते हैं टैड़ पोल लार्वा कहते ह है यह स्मॉल टाइप को होता है टैड़ पॉल डस से बार गंटे बाद बनता है फटिलाजेशन के ट्रांसपारेंट होता है वन टौफ एमेम ठीक लॉंग होता है जीरो टौफ एमेम वाइड होता है मॉटाइल होता है ठीक है इंटार बॉडी इनकी टेस्ट है ट्यूनिक से पाजाता है इनके डेवलपमेंट में आप देख रहे हैं यह अध्यसी पेपिला इस तरीके से पाजार चीपकने के लिए इनमें इंडोस्टाइल पाजा रहा है पूरा इनका हार्ट सर्कुलेटर सिस्टम सब कुछ डेवलप है बलकि इनमें नर्व पाजा रहे हैं नोटो क दाजा है लो किस तरीके से इस तरीके से बैग तरीकिंग लाइक नो नोटो कि भूटन था । यह क्या है यह बहुत ज्यादर डेवलप है और यह चर्डब मोंजा रहे हैं बाकि इनका लारवा, टैडड़ पूल लारवा समझ में आ गया होगा, अगर टैड़ पूल लारवा आप से पूछे तो आप उसको बता सकते हैं कि क्या उसमें पूरे स्ट्रक्चर, बाकी सारे स्ट्रक्चर नर्व कॉर्ड, नोटो कॉर्ड अलग है और अधेस से पेपिला पाया ज जनरल इस्ट्रक्चर पा जा रहा है, ठीक है, सौल्ट, ओवल, एंटीरियर ट्रंक पा जाता है, ठीक है, यह ट्रंक हो गया, यहाँ पे आगे हैड हो गया, और यह लॉंग टेल पा जाती है, और इसी टेल में क्या होता है, इनका नोटो कॉर्ड पा जाता है, इसी वज़ेस नहीं, ना आपने कही नर्व कॉर्ड देखा, न नोटो कॉर्ड देखा, तो ये सारी चीज़े गाइब हो जाएंगी, तो इसको कहेंगे रेट्रोग्रेशन, ठीक है, प्रतिगामी, ठीक है, लुप्त हो जाएंगी चीज़े, और प्रोग्रेशिव में क्या होगा, कुछ लार्वल स्ट्रक्चर के हांगे, आगे सर्वाइब करेंगी, ठीक है, जैसे उनका हार्ट वही है, ठीक है, उनका इंडोस्टाइल वही है, वो सारी चीज़े आगे डवलप हैं, तो इनमें रेट रेट्रोग्रेशिव मेटामॉर्फोसिस कहते हैं, तो होफुली आपको यह समझ में आगे, अगे टैट पोल लार्वा पूछ ले तो आप बता सकते हैं, रेट्रोग्रेशिव मेटामॉर्फोसिस पूछ ले तो आप बता सकते हैं, ठीक है, सिर्फ रेट्रोग्रेशन नहीं वह रहा है, सिर्फ चीज़े का है, अब नहीं वह रही है, इसके लारवा में, तो वो हर्ट आगे डेवलप होके, क्या बन रहा है, आगे बढ़ रहा है, ठीक है, तो इस तरीके से इनका प्रॉसेस चलता है, तो फुली आपको, यह हर्ड मानिया, C-square, इसकी मौर्फोलोजी, इसकी फीजियोलोजी, इसका डेवलपमेंट, अच्छे से समझ में आ गया होका, कुई क्या रिया प्रॉब्लम होती है, आप कमेंट सक्षन में, जरूर बताएं, मिलते हैं, नेक्स टेक्चर में, तब तक के लिए पढ़ते रहे, थैंक्यो प्रीवन,